हेलो बच्चो आज हम लोग सेखेंगे मैट्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉंसेट जो कि होता है नमबर सीरीज यह कॉंसेट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे बैंकिंग एक्जाम में अल्मूस्ट पाइप मार्ट का कुश्चन आता है अगर आप SSE का एक्जा क्वालिफाई नहीं करता है जिसको सारा कुछ आता है प्लस कॉंप्टेटिव एक्जाम में वही बंदा क्वालिफाई करता है जिसको यह पता होना चाहिए कि क्या एक्टेंट करना है तो मैं थोड़ा सा आपको इस नमबर सीरीज के बारे में एक पॉइंट यहां पे डिसक करना चाहता हूँ कि देखो अगर आप पियो लेवल जैसा कि मैंने बुला इससे फाइप मार्क्स का आता है तो अगर आप पियो लेवल एक्जाम में आप देखोगे इसका जो तो कोस्चन आएगा यह आल्मोस्ट टॉफ आता है तीक है जहां पर एक्जामनर आपको फसाने आता है, तो आपको करना क्या है, आपको एक बार उसको देखना है, अगर आपको उसका logic समझ में आया, तो fine, otherwise immediately आपको skip करना है, तो क्या होगा कि आपको time waste होगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा, लेकिन हाँ, clerical label exam देने जाओगे, तो आपका 5 questions होता है, उसमें almost 3 या 4 question क्या होता है, ठीक का level का होता है, one question थोड़ा सही दरगर करता है examiner, तो आप clerical label में इसको अच्छे से attempt कर सकते हो, लेकिन pure label exam में इसको bonus मान के चलना, अगर attempt होगा, तो fine, otherwise skip करेंगे, अब यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हो कि यह जो number series है, मैंने बता दी है 5 marks का question इसस तो क्या होगा, एक numbers का pattern दिया होगा, और उसमें होगा क्या कि एक number क्या होगा, missing होगा, जैसे एक simple सा example ले लेता है, अगर मैं ले लेता हूँ 2468, और मान लेते हैं यहाँ का number missing है, तो सबसे पहले तो आपको identify करना होगा कि इसके पीछे का logic क्या है, और उसके बाद क्या करन आने वाला है, 10 आने वाला है, तो इसका answer क्या हो जाएगा, 10 हो जाएगा, इसी तरीके से आपको इसको fill up करना होता है, second अगर हम लोग बात करें wrong number series का, तो wrong number series में क्या होता है, ऐसा ही एक pattern आपको दिया होगा, जिसमें एक number क्या होगा, गलत होगा, जैसे मैं इसी पे अग क्या होगा, wrong number होगा, तो यह होता है wrong number series, और last एक new pattern का question recent पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे होता क्या है, वही चीज़ बद थोड़ा सा गुमा देता है, करता क्या है, जैसे आपको देखरो, आपको एक number दिया होगा, एक number series का pattern दिया होगा, और उस पे base करके एक दूसरा series होगा, जिसमें बहुत सारे number क्या होगे, missing होगे, जैसे यहाँ पे आप क्या देखरो, A, B, C, D, E, ऐसे करके यहाँ पे दिया होगा है, तो आपको करना क्या है, कि पहने वाले series का क्या करना है, logic को पैचानना है, और उसी के basis पे यह नीचे वाले को fill up करना है, जैसे अगर म इसको देखो, तो यहाँ पे क्या है, 24, 6, 8, 10, 12, मतलब एक consecutive even number का आप देख रहे हो, series चल रहे है, जिसका gap कितने का है, 2 का है, तो अगर मैं नीचे वाले को सी logic पे अगर fill up करूँ, तो यह अगर 120 है, तो यह क्या होगा, 122 होगा, इसमें 2 प्लस करेंगे, 124, 126, 128, और यह क्या आजाएगा, यह आजाएगा 130, तो अभी देखो, यहाँ पे मुझे A, B, C, D, E, सारा कुछ बिल चुका है, अभी जैसे आप आपसे पूछा गया पहला question कि find E, E find करो, तो देखो, already हमने E find कर चुके है, हम लोग, E का value क्या था, E का value हम लोग को मिल जाएगा 130, second question में आ मतलब क्या होता है, divided by 100, into क्या होगया, 130, अभी यह 2,0 से 2,0 cancel out करके, 13,5 जा multiply कर दो है, इसका answer क्या आजाएगा, 60, यहाँ पिर आप 50%, अगर आपने मुझसे पढ़ा है, तो आपको पता हुआ, 50% मतलब simply हम लोग क्या करते है, हाँ आप करते है, तो यहाँ पे 65, और ए 3rd question जैसे आपर बना दिया है, 2e-d, यहाँ पे 2e का value कितना है, 130, और यहाँ पे d कितना है, 120, तो अभी हम लोग simply क्या देख रहे हैं, यह 130 का 2 times क्या होगा, 260 होगा, और यहाँ से इदर मैं 128 को माइनस कर दू, यहाँ पे 10 में से 2 जाएगा, 8 जाएगा, क्या होगा, 2 आ गया, और 25 में से 12 गया, क्या होगा, 130, तो इसका answer क्या होगा, 132, इस तरीके से क्या होगा, पहला वाला अगर आपने logic पकड़ लिया, तो उसके basis पे डूसरा series आराम से मिल जाएगा, और उससे related सारा question आप लोग बना पाऊगा, तो अभी मुद्दा यह है, कि तो बहुत लोग क् बहुत सारे जो patterns होते हैं, वो पता ही नहीं होते है, बस उनको एक gap वाला pattern पता होता है, कि यहाँ gap से हम लोग solve करते हैं, और उसी से try करते हैं, वो सारे type के question को solve करने का, जिससे question solve होता नहीं है, तो आपको करना कहते हैं, इस video में मैं आपको इस से related जितना भी pattern maximum possible होता है, वो सारा मैं आपसे discuss करूँगा, उसके बाद क्या होगा, नेक्स्ट वीडियो जो होगा, उसमें मैं previous year का question लेक्या होगा, जहाँ पर हम लोग previous year का question, जहाँ वो सारा हम लोग solve कर रहे होगा, लेकिन सबसे important है यह वीडियो, जिसमें आपको at least सारा pattern आप अच्छे से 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 जाओ, आपको करना क्या है कि जब भी आप exam देने जारो, उसके पहले एक बर यह वीडियो देखो आपको सारा pattern दिमाग में आ जाएगा, उसके बाद देखो कि question आपसे बनने ले, जैसा कि मैंने बोला है कि number series का question हो banking और SST दोलों में आता है, तो banking में जो question आते हो आप इसको हम लोग illogical series बोल सकते हैं, जैसे आप यह question आप खुद से एक बर try करो, वीडियो post करो, try करके देखो आपसे question बनता है कि नहीं बनता है, आप मैं इसका कोई भी logic लगा लो, almost आपसे नहीं बनने वाल है, तो actually मेरे कोई यहाँ पर logic की आगर मैं आपको बताओ, तो जै मतलब यहाँ पर जो middle वाला number है, उसका square करने से उसके आजो बाजो का number मिल जा रहा है, सेम आप देखो यहाँ पर क्या है, 6 है, तो 6 का अगर हम लोग square करेंगे तो क्या आता है, 36 आता है, तो यहाँ पर 36 दिया हुआ है, यहाँ पर देखो middle वाला number क्या है, 7, 7 का square करने से क् 49, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, 8, 8 का square करेंगे तो क्या मिलेगा, 64, तो अभी आपको समझने आ रहे कि इसके बाद का logic क्या होगा, तो यहाँ पर mathematical अगर देखा जाए, आप gap से या फिर multiply अगर से solve करते तो नहीं होगा, तो यहाँ पर क्या है, 5, 6, 7, 8, इसका मतलब इसका next number क्या आएगा, वो 9 आएगा, और 9 का मुझे क्या करना होगा, square करना होगा, 9 का square करेंगे तो क्या होगा, 81, इसका मतलब इसका answer क्या आता है, यहाँ पर 8, 91, इस type के logic को आपको जो है, वो reasoning में apply करना होगा, जैसे आप देखो अगर नीचे वाले question का, अगर हम लोग बात करे तो यहाँ पर 100, 101, 201, 103, 401, इस type का दिया होगा है, तो यहाँ पर भी अगर वही same चीज है, अगर आप यहाँ पर logic लगाने लगो कि match का gap वाला, तो यहाँ पर आपसे solve नहीं होगा, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर digital sum का, digit sum का concept है, जैसे अगर मैं इन सारे को अगर मैं plus करता ह यहाँ पर इसका digit क्या होगा, 1 plus 0 plus 1, तो यह क्या आजाएगा, यहाँ आजाएगा 1, अगर आप इन सब को plus करो, 1 plus 0, 1 plus 1 क्या होगा, 2 आएगा, यहाँ पर इसके digit को अगर आप प्लस करोगे, तो 2 plus 0, 2 plus 1 क्या होगा, 3 होगा, यहाँ पर अगर हम लोग देखें, तो 3 plus 1 क्य आएगा 4, यहाप पे आप देखो कि तो क्या आएगा 5, इसका मतलब क्या देखो 1, 2, 3, 4, 5, इसका मतलब जो भी इसका next वाला number आएगा, उसके digit को plus करने से क्या आना चाहिए, 6 आना चाहिए, तो बस आपको यही पहचानना है, तो यहाप पे आप क्या देखो, इसको अगर मै plus करो, तो 1 plus 4 क्या होगा, यह 5 होगा, इसका मतलब यह तो answer नहीं हो सकता है मेरा, अगर मैं इसको plus करो, तो 2 plus, 2 plus 1, 3 plus 3 क्या होगा, 6 को यह आपका answer हो सकता है, बाद remaining वाले को check कर लो, जैसे आप अगर हम देखें, तो 4 plus 1, 5 plus 5 क्या होता है, 10, 10 मतलब फिर से इसको आपको single digit में convert करना है, यहाँ पर क्या आएगा, यह 1 आएगा, इसका मतलब यह answer नहीं होगा, इसको अगर हम लोग प्लस करें, तो 4 plus 2 क्या होगा, 8, 8 plus 5 क्या होगा, 13, 13 को अगर आप single digit में convert करोगे, तो 4 आएगा, इसको digit sum 5 के बाद क्या आना चाहिए था, 6, इसका मतलब क्या होगा इसका answer क्या था, 2, 1, 3 था, तो आपको इस तरीके से, जब आप reasoning का number series solve करोगे, तो यह सारे चीज़ को आपको mind में रखना है, कि वहाँ पे square दे सकता है, beach का number का cube दे सकता है, ऐसा दे सकता है, digital sum से दे सकता है, लेकिन normally आप देखोगे, जब आप banking exam दोगे, तो आप एक math का पुछ एक particular logic वन होगा, क्या होगा अब यह हम लोग से, तो math में सबसे पहला और most important series जो होता है, वो होता है prime number series, कि देखोगे इसका अपना ही pattern है, अगर आपको prime number के बारे में पता है, तो ही आप इसके series की logic को पकर पाऊगे, otherwise नहीं, normally इसमें question कैसे पूछते हैं, तो आप क्या होगा, आप देखोगे number में क्या होगा, या तो number series prime number का ही दिया रहेगा, या फिर आप देखोगे number में prime number का ध्याइफ होगा, या फिर आप देखोगे prime number का square, prime number का cube, यह सारा दिया होगा, तो सबसे पहले तो आपको यह पता होना पड़ेगा, कि prime number क्या होगा, तो prime number ह होता के, प्राइब नमबर है जिसका की वाल 2 factor होता है, जैसे अगर मैं एक्जाम्पल के लिए बताऊँ, तो आप देखोगे जैसे 2, 2 की है एक प्राइब नमबर से होता है, जैसे 1 और 2, 1 जो होता है वो प्राइब नमबर नहीं होता है आप लोगों पता होगगा, अगर हम लोग 3 का बात करें तो इसका 2 factor होता है 1 और 3 factor क्या होता है जिससे वो number divide होता है अगर हम लोग 5 का बात करें तो इसका भी क्या होगा 2 factor 1 से जाएगा और क्या होगा 5 से जाएगा अगर हम लोग 7 का बात करें तो 1 और 7 तो ये सारा क्या होता है prime number होता है आप लोग prime number के बारे में जिस्ट ये 2 के बारे में थोड़ा सा एक important point याद रखना, ये जो 2 होता है, ये क्या होता है, smallest prime number होता है, और दूसरा इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, ये क्या है smallest prime number, prime number के बारे में बता रहा हूं, तो ये भी बता देता हूं, क्योंकि state level exam में ये सब push-in पूचे जाते हैं, और second आप लोग याद रखना है कि 2 जो है, ये only prime number है, जो कि even, only prime number, which is even, इसके अलावा आप देखो कि जितना भी prime number होता है, सारा का सारा क्या होता है, odd होता है, तो ये point आप लोग को prime number समझ में आ लिया, अभी total कितने prime number है, आपको at least hundred prime number जो होते हैं, वो आपको दिमाग में रखना है, आपको क्या करना है, आप इसका screenshot ले सकते हूँ, यहाँ पर जो दिया हुआ है, बहुत बार आप देखोगे कि आप से direct ऐसा question बूचता है, कि 1 से लेके hundred तक total कितने prime number होता है, ये state level exam होगे हमें, या SSC में पूचा गा, या फ इसने prime number होते है, 25 prime number होते है, जैसे 1 से लेकर अगर हम लोग 10 तक का बात करें तो उसमे prime number क्या होगा, 2, 3, 5, 7, 11 से 20 क्या होगा, 11, 13, 17, 19, 21 से लेके 30 तक में क्या होगा, 23, 29, इस तरीके से सारा यहाँ पर लिखा हुआ है, इंगे आप लोग एक बार screenshot ले ले, अब इसमें क्या आप कुछ कुछ दिया होगा है, इसको हम लोग solve करतें, जैसे आप पहला question पहला question जो दिया होगा है, तो पहला question में आप क्या देखरो होगा, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, मतलब कहीं न कहीं, आप देखो, तो यहाँ पे सारा कर सारा जो है, वो prime number दिया होगा है, और एक के बाद तो आपको सिंप्ले सोचना है कि नइब दै। तो इसलिए ये प्राइम नंबर important है, क्योंकि अगर आपको ये प्राइम नंबर पता है, तो ये attempt वोगा दरवाईज आपको skip करना हो, second वाला question देखो, ये important है, जैसे ये fourth वाला question है, यहाँ पे ये लोग क्या दिया, यहाँ पे आप देखो, 7, 13, 23, 14, सारा क्या सारा prime नंबर है, लेकिन आपको ये देखना है कि prime नंबर जैसे उपर वाले में तो consecutive लगातार दे दिया था, यहाँ पे क्या दिया है, देखो, prime नंबर का gap है, जैसे 7 और 13, यहाँ पे 7 है, और यहाँ पे क्या है 13, तो 7 और 13 के बीच में क्या देख रहे हूँ, एक prime नंबर यहाँ पे missing था, जो कि कौन सा वाला था, 11 नंबर था, अगर मैं उसके बाद का बात करूँ, जैसे 13 के बाद 23 रिया हो, यहाँ पे क्या क्या है, 11 को missing, 13 से अगर मैं 23 का बात करूँ, तो 13 यहाँ पे 23 यहाँ तो यह यहाँ पे आप देख रहे हो, दो prime नंबर क्या है, missing, यहाँ पे क्या था, दो prime नंबर का gap था, 23 से अगर मैं 41 का बात करूँ, यह 23 और यह 41 है, तो इसके बीच में आप देखो, यह 3 prime नंबर क्या किया है, यह लोग gap कर दिया, 23 से लेके कहा था, 41, तो अभी 41 से बाद, पहल 23, 23, 24, इसका मतलब next वाला जो answer होगा, आपका क्या होगा, वो 61 हो, तो इसका answer था 61, देखो इस तरीके से अगर आपको prime नंबर ही पता नहीं होगा, तो यह सारा question आप patent कभी नहीं कर पाऊगे, इसलिए यह prime नंबर जो मैंने बुला, बहुत important इस पूच्छे से आप लोग निख के रख लिए, अब देखो जैसे इसके बाद, यह दो question आपको logic समझ में आगे हैं, direct या तो prime number दे दिया था, या फिर prime number में कुछ gap करके, एक, दो, तीन, ऐसे करके दिया था, जैसे यह question number 5 देखे, तो यहाँ पर आप देखो कि जैसे यह number क्या है, prime number नहीं है, तो हम तो क्या करेंगे, gap एक बर चेक करते, जैसे यहाँ पर देखो, यह 21 और 23, इसमें कितने का gap है, तो यहाँ पर 2 का gap है, अगर मैं 23 से 26 के पास जाओ, तो यहाँ पर आप क्या देखो कि कितने का gap है, यहाँ पर 3 का gap है, 26 से अगर मैं 31 के पास जाओंगा, तो आप क्या देखो यहां पर 5 का gap है, 31 से अगर हम लोग 38 के पास जाएंगे तो क्या आएगा, 7 का gap है, तो आप क्या देख रहु है, यहां पर जो gap दिख रहा है, वो prime number का gap है, 2, 3, 5, 7, सारा क्या है prime number, तो 7 के बाद क्या आने वाला है prime number, 9 नहीं होता है, क्या होता है, 11 होता है, तो आपको simply कहता है, यहां पर 11 प्लस करना है, और अगर हम इसमें 11 प्लस करें, तो यहां पर क्या आएगा, 40 नहीं है, इसका मतलब इसका answer क्या था, 40 मिलीन था, तो यह एक pattern बता है, यहां पर gap जो होता है, वो prime number का दिया है, यहां पर जो अगर मैं last वाला, यहां पर 6th number question है, इसको अगर हम 169 अगर हम देखे तो यह क्या है, यह 13 का square है, यहां पर 289 था, यह क्या है 17 का square है, और 361 क्या है, यह 19 का square है, देखो आपको square आप competitive exam दे रहे हो, आपको square at least 25 से 30 तक याद होना चाहिए, क्योंकि square बहुत ही काम आता है, मैंने square के उपर वीडियो बनाया, अगर आपने नही नहीं देखा है, तो आपको देख लीजा, जिससे आपको square अगर आराम से याद हो जाएगा, यहां पर क्या देख रहे हो, यह 11, 13, 17, 19, अभी बहुत लोग ऐसा लग सकता है कि gap दी तो 2 का, यहां पर 2 का gap है, यहां पर 2 का gap है, यहां पर 2 का gap है, तो इसका मतलब gap वाला question न होना चाहिए, 23 का square कितना होता है, यहां पर मैं आपको square नहीं सिखाता हूँ, यह तो बीटियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, 23 का square क्या होगा, 529, तो इसका answer क्या होगा, 529, तो इस तरीके से देखो prime number पर base करके, जो series आता है, वो इसे number जो यहां पर दिया हुआ, इस numbers पर base होता है, आप 1 से लेकर 100 तक time number and याप लोग याद कर लेगी, या फिर आप लिख के रख लो, exam में जाने के पहले एक बार देख लेना, तक exam में अगर आए, तो आप इससे question आरामते attempt कर पाऊ, तो नेक्स सेरी जो आता है, वो आता है addition series, एडिशन सेरी जैसा के नाम से समझ में आ रहा होगा, आप लोगो यहाँ पे क्या होगा, कुछ add होगा, अभी किस pattern में add होगा, जैसे यहाँ पे हो सकता है कि आपको एक fix number add करना ही start करे, जैसे पहले वाले में 3, second वाले में 3, इस तरीके से एक fix number add होगा, ऐसा हो सकता है इसमें, या फिर देखोगे कि जो number add तो यहाँ पे एडिशन सेरीज वाले का खासियत यह होता है, कि यहाँ पे number क्या होते है, normally increasing होगे, और यहाँ पे gap बहुत इसमाल होगा, इसको देखके आपको पहचाना है कि यह एडिशन सेरीज है, जैसे इसका एक डो एक्जामपल है यहाँ देख लेते हैं, जैसे आप इन देख रहू, यहाँ पे यह जो question number 7 है, यहाँ पे आप क्या देखरो number 13, फिर क्या है, 15, यहाँ पे क्या किया है, यह लोग 2 प्लस किया, 15 से अगर हम लोग 17 जाएंगे तो क्या होगा, 2 प्लस होगा, 17 से 19 में भी क्या हो रहा है, 2 प्लस, मतलब एक fix number को क्या कर रहा है, य इसका मतलब इसका जो next वाला number आएगा उसमें फिर 2 फ्लस करेंगे और इसका answer क्या हो जाएगा 21 तो यह होता है addition series जैसे दूसरा एक और example मैंने लिए just यह example इसलिए मैंने दिया था कि आपको यह pattern आपके mind में feed हो जाए फिर जब आप question practice करोगे तो आपको उतना दिक्कत नहीं होगा जैसे यहाँ पर देखरो 13 से क्या है 15 है तो आप क्या देखरो है यहाँ पर 2 का gap है 15 से अगर हम लोग 18 के पास जा रहे है तो यहाँ पर क्या दिख रहे है 3 का gap है 18 से अगर 22 के पास गया तो क्या होगा 4 का gap मतलब यहाँ पर जो gap हो रहे है वो increase होता जा रहे है 2, 3, 4 वावियस सब आते है इसके बाद जो gap आएगा वो क्या होगा वो 5 का होगा इसका मतलब इसका answer क्या होगा 27 होगा तो इस तरह किसे addition series को आपको पहचानना है कैसे पहचाननेंगे हम लोग देखेंगे कि number normally increasing होगा और gap क्या होगा बहुत ही small addition के बाद next आते है subtraction series तो यहाँ पर क्या होगा नाम से ही समझ में आ रहे है कुछ number subtract हो रहे होगा अभी इसका pattern होई हो सकता है जैसे addition में था या तो कोई एक fixed number आप देखो कि यहाँ पे minus करना इस्टार्ट करेगा सारे number में जैसे 33 में ने minus कर लिया या पिर यह increasing order में हो सकता है 1 minus किया 2 3 ऐसे गड़के या तेरे decreasing में हो सकता है यही pattern आपको दिया जा तो अभी इसका खास बात होगा तो इसका खास बात यह होता है कैसे पहचानेंगे हम लोग तो देखो कि number normally decrease हो रहे होगे और gap क्या होगा small होगा ठीक है जैसे यह पर example दिया हुआ इससे समझ लेते है जैसे यह 97 और 94 तो यहाँ पर क्या देख रहे है नंबर क्या हो रहा है इसका next वाल अगर में यहाँ पर देखो तो 100 से 90 हो गया मतलब क्या है 10 का gap है मतलब 10 क्या होगा這 frightened क्या होगा gap बुरनोंब ब्रीज हो गया यहाँ पर आप क्या देख रहे हूँ 9 little crge हो रहे है अगर मैं इस से इसके पास जाओ तुई यहाँ पर 8 come 8 decrease मैं स Ball T नंबर अ सब्सक्राइब अब ये पैचानेगे हम अब उमत पर नमंबर सब्सक्राइब पर पिवाले सारिपन पर यहां करें इस से वस्तां के इन होते ंतुर नंबर अगनों को टो और प्रॉर सिरिज होगे यह हो रहां हो लेकिन यहां पर इन दोनों इसे करना पड़ेगा इसे वादा पर कटन कि तो नि यह कौन सा से recommend यह multiplication वाला से लिए जैसे यहां पे example पे यह जैसे यह 6 यहां पे क्या होगा 12 तो आप क्या देखरें इसमें क्या किया लोग इंटू 12 से 24 हुआ मतलब यहां पे भी क्या होगा 2 से multiply यहां पे 24 से 48 है मतलब क्या हो रहा है 2 से multiply मतलब क्या हो रहा है तो नाइन से क्या हो रहा है यहां पर क्या होगा टू से वड़ी है अम यह 18 से चला गया तहां पर 54 तो 18 थ्रीजा क्या होता है 54 आप लोग टेबल याद करो टेबल बहुत जरूरी है मैं हर क्लास में बोलता रहता हूं यह बात कि आपको at least 19 तक का table square 25 तक क्यों जो है वो 15 तक at least याद होना चाहिए जैसे यह 54 से अधर हम लोग बात करें 216 तो यह कितना है तो 50 का 4 तैंस क्या होता है almost 200 है न तो यह क्या होगा यह 4 तैंस हो एक बार आपको logic समझ में आ गया है तो आप unit digit से भी verify कर सकते हो जैसे 44 यह क्या होता है 16 मतलब यह 4 तैंस किया अभी इसका हम ल हैंगे इसका 6 तैंस कितना होगा दो थाउजेंड का 6 तैंस क्या होगा 6000 और एटी का 6000 क्या होगा 480 इसका मतलब इसका एंसर होगा 6004 यह इसका है इस तरह के से हम लोग multiplication सेरीज को पैचान तो multiplication के बाद next क्या आता है division सेरीज का वारी, division सेरीज में भी होगा क्या करेंगे हम लोग divide कर रहे हुगे, logic आपको समझ में आ रहे हैं या तो एक fixed number जैसे मैं लोग 2 से ही सारे number को divide कर दिया या फिर इसको हम लोग increasing order में पहले 2, 3, 4 ऐसे कर सकते हैं या फिर decreasing order like 10, 9, 8 ऐसा कुछ pattern आपको दिखीगा, जैसे यहाँ पर example है आप इसको try कर सकते हो, जैसे यहाँ action में भी हो रहा है और division में भी हो रहा है, लेकिन यहाँ division वाले में पहला नमबर और last वाला number, gap क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा, इससे समझ जाओगे कि divide हो रहे है, जैसे यहाँ पर 6000 और 3000 तो यहाँ पर क्या है, लोग divided by क्या क्या है, उससे divide करनी है, 3000 से 1500 मतलब यहाँ पे भी क्या हुआ, divided by 2, तो दो नमबर से यह आपको logic समझ में आ जाएगा, यहाँपर क्या हो रहा है, same number से divide कर रहा है, इसका obvious सा बात है, यहाँपर फिर थे वो divided by 2 किया है, तो last वाला यहाँपर जो आप पर answer होगा, वो भी कैसे आएगा, वो भी आएगा divided by 2 करके, 750 को अगर हम लोग 2 से divide करेंगे तो answer क्या जाएगा मेरा 375 ये मेरा answer हो जैसे अगर हम लोग 14 वाले question 14 number question का अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे क्या हो रहा है 18,000 से 9,000 देखो कैसे पहचाना division series पहला और last वाला number देखो gap बहुत जादा का है और normally decrease हो तो यहाँ पे क्या होगा इसमें भी क्या क्या हमने divided by 2 किया 9,000 से अगर हम लोग 3,000 करेंगे तो क्या होगा divided by 3 करेंगे 3,000 से अगर हमने 750 किया तो यहाँ पे क्या हो रहा है यहाँ पे होगा divided by क्या 4, दो number से देखो आपको idea लग जाएगा जैसे यहाँ पे 2 हुआ, फिट 3 से divide हुआ और यहाँ सब आते next वाला 4 से ही होगा अभी इसका मतलब देखो 4 के बाद क्या आएगा 5 से divide करना है तो आपको simply क्या करना है, 750 को 5 से divide कर दोगे यहाँ पे क्या जाएगा 1 तो इस तरीके से हम लोग क्या परते है division series को समझते है कैसे, आप देखोगे, decrease होगा और क्या होगा, gap होगा यहाँ पे एक point जैसे यहाँ पे निखा हुआ है क्या हमने देखो, यहाँ पे increasing और decrease है दो series देखा इंक्रीजिंग वाले में हमने क्या देखा increasing वाले में मुझे मिलाता है addition और increasing वाले में भी normally क्या होता है और decreasing वाले में हमने क्या देखा subtraction series था और क्या था division series sort में निखना होगा लेकिन यहाँ पे increasing वाले में तो gap क्या होएगा? Gap आएगा थोड़ा लाड़. Same wife under decreasing वाले में भी subtraction आ रहा था और division आ रहा था. subtraction वाले में gap का अगर हम लोग बात करेंगे तो gap क्या होगा? Small होगा और अगर हम लोग division वाले का बात करेंगे तो gap क्या होगा? यहाँ पर gap लाड़. इस तरीके से हम लोग पैचानेंगे क्या? Addition, Multiplication, Division और subtraction. तो इस वीडियो में हमने क्या क्या पढ़ा? कौन-कौन सा सीरीज पढ़ा? पहले मैंने number series के pattern को आपको समझाया. उसके बाद हमने prime number series पढ़ा, logical, illogical पढ़ा, Addition, Substraction, Multiplication, Division. तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी ना हो जाए. इसलिए मैं इस वीडियो को यहीं पर रोख रहा हूँ. Next video जो कि immediately कल या पर्सों में आपको मिल जाएगा. वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे? इसके बाद का pattern. जैसे हम लोग Multiplication के साथ Addition, Multiplication के साथ Substraction. ये सारा pattern क्या होता है? और मैं दो-दो pattern बन सकते हुआ. मैं आपको next वाले वीडियो में डिसकस करूँगा. तब तक आप लोग इससी pattern को अच्छे से practice करते रहे. अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे तो इसको लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंज के साथ भी सेयर करें जिसे हम लोग को भी थोड़ा motivation मिलेगा, हम लोग को भी थोड़ा support मिलेगा हम लोग और भी अच्छे से अच्छा वीडियो आपक